हलो एब्रिवन मैं हो दिलजेत और आप देख रहे हैं रिव्यू पॉइंट दोस्तो आज की वीडियो मैं आपसे बात करूंगी नेपाल के बारे में नेपाल एक ऐसा देश है जो पहले हिंदुस्तान में था और हिंदुस्तान के पास में है इसमें भी जाने के लिए जो है आपको वीजा की जुरूत नहीं पढ़ती है ये भी अच्छा एक फैक्ट है मैं आज इसी तरह के काफी फैक्ट बताऊंगी जो आप नहीं जानते होंगे नेपाल के बारे में बहुत ही रोचक तत्यों के आज बारे में आज हम लोग बात करें होगी दोस्तों जैसा कि हम सभी जानते हिमाले की गोद में रेपाल बसा हूँ आया और हमारे जो शिवजी भगवान है वहां उनकी बहुत ही जादा माननेता है तो काठमांडू मैं जो है बहुत बड़ा मंदिर भी है शिवजी का और बहुत सी लोग वहां पे दर्शन करने भी यहां से भारत से जाते हैं और आपको वहां जाने के लिए वीजा की भी आवशक्ता नहीं होती है तो बहुत ही अच्छा देश है घूमने के लिए बहुत ही प्यारा देश है और आजकल जो हम मोमोस खाते है वो वहीं का फास्ट फूड है फेमस फास्ट फूड है वो व यानि उसके चार कोने नहीं है बाकी दुनिया में सभी जंडों के जो है चार कोने होते हैं इसका जो आकार है वो थोड़ा सा डिफरेंट है और सभी देशों के तो वरगा कार जंडे होते हैं इसलिए उनके चार कोने होते हैं इसका जो जंडा है उसका शेफ थोड़ा सा डिफ गई है बेचना खरीदना या इस्तिमाल करना ये सारी चीज़े इनलीगल है दोस्तों नेपाल में जो है हाथ मिला कि आप किसी का अभिवादन नहीं कर सकते हैं अगर आप किसी का अभिवादन आपको तो आप हाथ जोड के नमस्ते करके ही उसका अभिवादन करेंगे एक इस धर्मों के जो है लोग वहां पर अभी बसते हैं एक फैक्ट और है वहां का जो वहां पर 123 तरह की लेंग्वेजिस बोली जाती है नेपाल में नेपाल जैसे छोटे देश में पूरे विश्व में है वहां दोसरा इस्थान काफी अच्छी बात है इस सीच से तो हम लोगों को भी कुछ सीखना चाहिए दोस्तों अगला फैक्ट जो है नेपाल जो है कभी भी गुलाम नहीं हुआ यानि कि जब हम लोग गुलाम थे इंडिया गुलाम था और एशिया की का स्वतंत्रत दिवस कैसे मनाएगा कोई तो यह एक बहुत है इंट्रेस्टिंग फैक्ट जो आप नहीं जानते होंगे दोस्तों हमारे याप सारे ओफिसेज की छुट्टी जो होती है यानि वीकली अवकाश जो होता है वो होता है संडे लेकि नेपाल में जो होता है सेटेड दोस्तों वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें शेयर करें चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और नोटिफिकेशन बैल को तो जरूर से जरूर दबा लें ताकि इसी तरह की वीडियो जानकारी आए जो मैं आपको वीडियो में उपलत कराती रहूंगे मैं मिलती हूं वीडियो में नए टॉपिक के साथ तब तक के लिए बाई